दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको CC रोड जो मेरे साइड में बन रहा है, वो किस तरह से बनता है क्या क्या उसके फंडे हैं और जो है क्या क्या चीज़ हमको ध्यान देने हैं, इन सारे टॉपिक्स पर आज मैं बात करूँगा। दोस्तों, मैं आपको एकदम स्टार्टिंग से बता रहा हूँ और जो है ये जो काम है मेरे साइड में स्टार्टिंग से चल रहा है, इसलिए मैं आपको पूरी तरीके से सारी चीज़ आपको मैं दिखाऊँगा। तो वीडियो जो है पूरे एंड तक देखें और यदि दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे कि दोस्तों आपको दिख रहा है कि यहाँ पर जो है सबसे पहले अर्थ वर्क हुआ है। अर्थ वर्क में जो मुरुम है उसको क्या करते हैं हम जो है सबसे पहले ज़मीन को जो है एक लेवल में ले लेते हैं, उसके बाद एक बार जो है रोलिंग कर देते हैं। फिर रोलिंग के बाद जो है दोस्तों सबसे पहले हम जीएसबी बिठाते हैं। जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि जेसीबी जो है जीएसबी को जो है रोड पे बिछा रहा है, ठीक है। फिर रोड में जैसे जीएसबी डल जाता है, फिर जीएसबी डलने के बाद क्या करते हैं, जीएसबी को जो है एक ही बार में हम एक लेयर में नहीं बिछा सकते हैं। तो क्या है उसको हम बार बार जो है अलग अलग लेयर में बिठाते हैं और जो है उसके ऊपर हम रोलिंग करते हैं, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर छः मीटर का रोड है, ठीक है। तो हमने जेसीबी से क्या किया, सबसे पहले जेसीबी से जो है जीएसबी को बिछाया है एक लेवल में। और यदि जेसीबी से नहीं हो रहा है, आपका काम छोटा है, तो आप वहाँ पर बॉबकेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक दोस्तों। इसके बाद क्या करना है, जैसे ही जीएसबी बिछ गया, जैसे कि यहाँ पर आपको इस दिख रहा होगा कि यहाँ पर हमारा जो है रोलर उसको रोलिंग कर रहा है, तो एक लेयर में दोस्तों जो है आपको 200 mm ही लेना है, ठीक है। उससे ज़्यादा की जो थिकनेस है वो आपको बिल्कुल भी नहीं लेनी है। और हर लेयर में, एक लेयर में जो है 200 mm जीएसबी बिछाना है, फिर उसके ऊपर जो है आपको <coughs> रोलिंग करना है। फिर रोलिंग करने के बाद क्या है, उसके ऊपर आपको पानी छिड़कना है, फिर पानी छिड़कने के बाद फिर रोलिंग करना है। फिर जैसे ही दो से तीन बार रोलिंग हुआ, उसके बाद क्या है, फिर आपको सेकेंड लेयर डालना है जीएसबी का, और फिर सेकेंड लेयर डालने के बाद उसके ऊपर फिर आपको जो है रोलिंग करनी है। तो इसी प्रकार जो है आपको बार बार पानी डाल डाल के, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है गीला गीला दिख रहा होगा, है ना, तो इसमें क्या है हमने पानी डाला है इसलिए गीला दिख रहा है। और जो है आपको गीला कर करके बार बार जो है रोलिंग करनी है और एक बार में जो है आपको दो सौ एम एम से ज़्यादा थिकनेस नहीं लेनी है। तो इसके बाद जो है आपको पूरी तरीके से आपको ऐसा रोलिंग कर लेना है, ठीक है दोस्तों। अब रोलिंग करने के बाद क्या है दोस्तों, सीधा आप चैनल लगाएँ और जो है आप उसमें जो भी आपकी रोड की चौड़ाई है उस हिसाब से उसमें कंक्रीट डालें और ध्यान दें कि कंक्रीट में आप जो है तो एकदम तरीके से उसमें वाइब्रेटिंग करना है। और वाइब्रेटिंग के साथ साथ जो आपका लेवल है, जिस लेवल में है उस लेवल पे आपको चैनल बिछाना है और जो है आपको फिनिशिंग करना है। जैसे कि यहाँ पर मिस्त्री लोगों ने जो है एक अच्छा तरीका अपनाया है कि एक चैनल का पाइप लिया है और उस पाइप से जैसे हम फंटी चलाते हैं, उसी तरीके से ये जो है पाइप को चला रहे हैं ताकि जो है कंक्रीट जो है एकदम अच्छे तरीके से जो है वो लेबल में कट जाए, ठीक है। फिर लेबल में जो है कंक्रीट काटने के बाद जो है उसको हम फिनिशिंग करेंगे। तो जैसे कि आपको दिख रहा है जो है रोड जो है पूरी तरीके से फिनिशिंग हो गया है, ठीक है। लेकिन फिनिशिंग होने के बाद जो है दोस्तों उसमें क्या है एकदम चिकनापन रहता है और चिकनापन रहने के बाद क्या है जो आपका गाड़ी है रोड के ऊपर चल नहीं पाता। तो इसलिए जो है हम उसके ऊपर उस सरफेस को रफ बनाने के लिए जो है फ्लोटर चलाते हैं। ये जो मशीन आपको दिख रहा है ये है फ्लोटर, ठीक दोस्तों। हम साइड में इसको चलवा रहे हैं, देख सकते हैं सभी जगह जो है ये इसको चलाते हैं। इसका एक फ़ायदा ये है कि जो आपका स्लरी है, जो ऊपर कंक्रीट का जो स्लरी आता है वो एक तो वो क्रैक नहीं होगा क्योंकि उसके ऊपर जो है ऑटोमेटिक फ्लोटर चलने के बाद मलाई जम जाती है, ठीक है। और दूसरी ये कि सरफेस को, जो हमारा रोड का जो सरफेस है उसको एक रफ सरफेस मिल जाता है, जिसके कारण जो है इसमें जब गाड़ियाँ चलेंगी तो उसमें फ्रिक्शन उत्पन्न मतलब घर्षण उत्पन्न हो जाएगा, ठीक है। तो आपको जो है फ्लोटर जो है बिल्कुल चलाने हैं, तब जाके जो है आपका रोड का जो है फिनिशिंग हो पाएगा। और फ्लोटर को ध्यान देना है कि एकदम गीला गीला में आप बिल्कुल नहीं चलाएँ, वरना आपका जो कंक्रीट का जो लेबल है वो पूरी वहाँ पर क्या होगा, जो पूरी तरीके से लेबल है वो बिगड़ जाएगा और जो है गड्ढा हो जाएगा। तो थोड़ा सूखने के बाद जो है आपको फ्लोटर चलाना है। और फ्लोटर चलाने के बाद जो है जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि रोड में जो है धारी धारी बनी है, देखिए सीधा सीधा लकीर है। तो ये लकीर को क्या करना है, आपको झाड़ू लेना है और झाड़ू से जो है इसमें ऐसे खरोच कर देना है, ताकि जो है आपका जब गाड़ी चले तो टायर को वहाँ पर प्रॉपर घर्षण हो और जो है आपकी गाड़ी चलेगी। वरना क्या होगा, चिकना सरफेस रहने की वजह से जो है आपकी गाड़ी पूरी तरीके से अच्छे से चलेगा नहीं, ठीक है दोस्तों। इसके बाद जो है आपको मैं बता रहा हूँ वो करना क्या है। जैसे ही आपका ये इतना काम हो गया, उसके बाद क्या है आपको 48 घंटे मतलब दो दिन, ठीक है, और दो से तीन दिन आपको करना है। उसके बाद जो आपका रोड है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है जो आपका रोड है, देखिए बीच से इस, इसमें कटिंग है, ठीक है। ये जो कटिंग है, है दोस्तों, रोड को आपको 48 घंटे के बाद जो है कभी भी आपको दो तीन दिन के बाद जो है इसको आपको काट देना है। जैसे यहाँ पर छः मीटर का रोड है तो मैंने क्या है बीचों बीच कटवा दिया है, ठीक है। और बीचों बीच कटने के साथ साथ दोस्तों है ना, इसको जैसे हॉरिजॉन्टल कट गया, हॉरिजॉन्टल कटने के बाद भी इसको वर्टिकल भी काटना है। देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि हॉरिजॉन्टल भी कटा है और जो है वर्टिकल भी कटा है सभी जगह। तो ये जो एक गाला है, जैसे मान के चलिए एक जो स्पान है, ठीक है, वो जो स्पान का जो एरिया है 10 से 12 स्क्वायर मीटर से बिल्कुल ज़्यादा भी ना हो, एक जो गाला है, और उस हिसाब से आपको काटना है। जैसे मैं यहाँ पर जो है चार चार मीटर कटवाया हूँ, जो जो खड़ी लाइन है वो तो पूरा लंबा गया है, ठीक है। रोड में जो है खड़ी जो लाइन है वो पूरा लंबा गया है, लेकिन ये जो तिरछी वाली जो लाइन है, ठीक है, वो जो है मैं चार चार मीटर में कटवाया हूँ, ताकि जो उसका एरिया है वो जो है दस बारह स्क्वायर मीटर से ज़्यादा बिल्कुल नहीं हो। और इसको काटने का एक फ़ायदा ये है कि जब भी आपका रोड क्रैक होगा कहीं भी, तो एक गाले से जो है दूसरे गाले में ट्रांसफ़र नहीं होगा। एक जगह यदि क्रैक आ गया तो जो है दूसरे गाले में जाकर जो है ख़त्म हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और जो है आपको प्रॉपर तराई करना है। तराई के साथ साथ ये यदि आपका बजट है या फिर आपके आइटम में है गवर्नमेंट में, तो क्या है आप उसको पानी निकालने के लिए नाली जैसे आप सुविधा दे सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दोस्तों में शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे। ओके, thank you, धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।